फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब मंच पर हार्दिक स्वागत है। आज हम बात कर लेते हैं friends parts of speech based question series की। सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं friends, the proper word for a group of elephant. Elephant के ग्रुप को किस शब्द से जाना जाता है? हर्ड से, कैटल से, फ्लॉक से, बंच से। तो फ्रेंड्स, बंच होता है अंगूरों का गुच्छा, किसी चीज़ का गुच्छा, तो ये होगा नहीं। फ्लॉक होता है झुंड, तो ये भी नहीं है। कैटल होता है पशुओं का झुंड, चौपायों का झुंड, तो ये हर्ड होगा। A is the right answer friends. Question number दो पर चलते हैं। The specific word for the loud noise made by an elephant, जो जोर से शोर करते हैं एलिफेंट, तो उसका नाम बताएं। तो रोट होगा, ट्रम्पेट होगा, ब्रे होगा, नाई होगा। नाई जो होता है वो हॉर्स करता है, यानी घोड़ा करता है नाई। ब्रे जो है वो गधा करता है, ब्रे ब्रे करता है एस ए डबल एस, और ट्रम्पेट इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ट्रम्पेट, यानी बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल लेते हैं friends. The masculine form of ducks, masculine form duck की क्या होगी? गेंडर होगा, ड्रोन होगा, ड्रेक होगा, गूज होगा। फ्रेंड क्वेश्चन नंबर थ्री में हम जो हैं वो जाएंगे किसकी तरफ, बताना। फ्रेंड देखिए इसका होगा ड्रेक, डक का ड्रेक होता है। फ्रेंड्स नेक्स्ट में चलते हैं। The bird invade has the noun form. Invade जो बर्ड है इसके Noun फॉर्म क्या होगा? क्या इन्वेडियन होगा, क्या इन्वेशन होगा, इन्वेजन होगा, इन्वेडमेंट होगा? फ्रेंड तो इसका जो राइट आंसर होगा वो सी होगा, invasion. C is the right answer. Question number five पे चलते हैं friends. The young one of cat is, बिल्ली के बच्चे को क्या कहते हैं? पप्पी कहते हैं, किट कहते हैं, किटन कहते हैं, काफ कहते हैं। तो फ्रेंड देखिए पप्पी पिल्ले डॉग, पहला जो पप्पी होता है ये डॉग का बच्चा होता है, किट होता है तो ये बकरी या ले बकरी का बच्चा होता है, और किटन होता है ये बिल्ली का बच्चा होता है, और फ्रेंड काफ जो होता है वो गाय या बछड़े, गाय का बछड़ा होता है। फ्रेंड तो इसका जो राइट आंसर होगा वो किटन होगा, यानी C is the right answer. The plural form of the alumnus is, alumnus की प्लूरल फॉर्म क्या होगी? फ्रेंड्स देखिए एलू एलुमनस यूजेस ये नहीं है, एलुमने ये भी नहीं है फ्रेंड्स, एलुमने ये भी नहीं है, एलुमिनी होगा, होगा फ्रेंड। तो सी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात कर लेते हैं friends. Give the right suffix for the word king to make it abstract. Abstract noun बनाने के लिए किंग शब्द में क्या सफिक्स जोड़ा जाए? तो फ्रेंड्स देखिए नेस नहीं लगेगा, एंस नहीं लगेगा, एल वाई नहीं लगेगा, डम लगेगा। क्या बन जाएगा ये? किंग डम, किंगडम बन जाएगा।
क्वेश्चन नंबर एट पे चल लेते हैं friends. The singular of, uh, singular for diagnosis, diagnosis का सिंगुलर क्या होगा फ्रेंड्स? देखिए डायग्नोसिस का जो सिंगुलर होगा वो क्या होगा फ्रेंड्स? देखिए डायग्नोसिस होगा, डायग्नोसिस होगा, डायग्नोसी होगा, डायग्नोज होगा। फ्रेंड्स ये दो तो होंगे नहीं, ये इसका प्लूरल फॉर्म है, ये फर्स्ट फॉर्म है, तो इसका A is the right answer, A होगा। इसके बाद the correct lexical form in the singular of phenomena, phenomena की सिंगुलर फॉर्म क्या होगी फ्रेंड्स? क्या फेनोमेनन होगा? नहीं। क्या फ्रेंड्स, फ्रेंड्स क्या, अ, फेनोमेनिस होगा? नहीं होगा। फेनोमेनन होगा या फेनोमेना होगा? फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा वो फेनोमेनन होगा। अब प्लूरल फॉर्म कर लेते हैं women doctor. Women doctor, women doctor जो होता है, वुमेन डॉक्टर की, अ, प्लूरल फॉर्म क्या होगी फ्रेंड्स? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? देखिए वुमेन डॉक्टर्स ये नहीं होगा, वुमेन डॉक्टर ये भी नहीं होगा, नन ऑफ these ये भी नहीं होगा, ये बी वाला होगा वुमेन डॉक्टर्स, क्योंकि इसके दोनों पार्ट जो है वो प्लूरल बनाने पड़ेंगे। The plural of, uh, for man servant, man servant की का प्लूरल फॉर्म क्या होगा? मैन सर्वेंट्स होगा, मैन वर्कर्स होगा, मैन सर्वेंट्स होगा या मैंस सर्वेंट होगा। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 11 का, तो क्वेश्चन नंबर 11 में हम जाएँगे मेन सर्वेंट्स के साथ। मैंने बताया था आपको कि दोनों जो फॉर्म होती हैं वो दोनों प्लूरल जाएँगी, ये यौगिक शब्द होते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 पे चलते हैं। The plural for handful, handful का प्लूरल क्या होगा फ्रेंड्स? हैंडफुल्स होगा, हैंडफुल होगा, हैंडफुल्स होगा फ्रेंड्स या हैंड्सफुल होगा। तो क्वेश्चन नंबर 12 जो है के साथ में हम जाएँगे वो होगा handfuls. A is the right answer. B की बात कर लेते हैं friend, the specific word for cry, ये वो नहीं है फ्रेंड। क्राई पिजियन, जो पिजी-, अ, कबूतर जो चिल्लाते हैं उसको क्या कहते हैं? कू कहते हैं, ग्रो कहते हैं, क्रोक कहते हैं, चिर्प कहते हैं। तो फ्रेंड्स कबूतर जो है, कबूतर और डब जो होते हैं, पिजियन और डब, ये कू करते हैं। क्या करते हैं? कू। क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ जाएँगे। The young one of swan, swan के बच्चे को क्या कहते हैं? चिकन कहते हैं? नहीं, ये तो मुर्गी के बच्चे को कहते हैं। किटन बिल्ली के बच्चे को कहते हैं। फान जो हिरन के बच्चों को कहते हैं, तो क्या कहेंगे? सिग्नेट कहेंगे। स्वान यानी हंस के बच्चे को सिग्नेट कहेंगे। Feminine form of colt, colt के जो कोल्ट है उसकी फेमिनिन फॉर्म कौन सी होगी फ्रेंड्स? तो देखिए बिच ये होती है कुतिया, मेयर होती है घोड़ी, ईव होती है मेमनी, तो क्या होगा? फिली होगा। The plural of bureau is, जो ब्यूरो है तो ब्यूरो का प्लूरल क्या होगा फ्रेंड्स? ब्यूरो का प्लूरल जो होगा वो क्या होगा फ्रेंड्स? तो देखें ब्यूरियस ये नहीं होगा, ब्यूरियस ये भी नहीं होगा, ब्यूरियस ये भी नहीं होगा, ब्यूरियो होगा, ब्यूरियक्स होगा फ्रेंड्स, इसमें एक्स नहीं है तो ब्यूरोक्स होगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। The adjective form of boast, boast की एडजेक्टिव फॉर्म क्या होगी? तो 17 का हम देख लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए बोस्टली नहीं होगा, बोस्टाइल नहीं होगा, बोस्ट ही नहीं होगा, क्या होगा? बोस्टफुल होगा। क्या होगा? बोस्ट प्लस फुल। फ्रेंड्स आगे बढ़ लेते हैं। The adjective का, adjective coward has the noun form, coward adjective की Noun फॉर्म क्या होगी? फ्रेंड देखिए 18 में, क्वेश्चन नंबर 18 में है, कावर्डली होगी, कावर्डम होगा, कावर्डसम होगा, कावर्डाइस होगा। तो फ्रेंड्स जो 18 है हम उसके कावर्डाइस कहेंगे, Noun फॉर्म उसकी जो होगी वो कावर्डाइस होगी। 19 पे चलते हैं। The bird abound has the noun form, जो अबाउंड वर्म है, बर्ड है, उसकी Noun फॉर्म क्या होगी? फ्रेंड देखिए अबाउंड बर्ड की Noun फॉर्म जो है वो क्या होगी बताएँ। अबाउंडमेंट, अबंडेंस, अबंडेंस या अबंडेंट। तो फ्रेंड क्वेश्चन नंबर 90 में हम जो अबंडेंस में जाएँगे क्या होगा हमारा? अबंडेंस। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। The collective noun for constable, constable का कलेक्टिव Noun क्या होगा? देखिए बंच अंगूर के गुच्छे को कहते हैं, ग्रुप किसी समूह को कहते हैं, बैच, अ, जो है वो, अ, किसी भी, अ, परीक्षा में बैठने वालों को कहते हैं, तो पोज कहते हैं। कांस्टेबल के लिए कहेंगे हम पोज। देखिए friends, choose the correct animal cry to, uh, complete the sentence. Friends देखिए डॉग जो है वो बार्क करते हैं, भौंकते हैं, लायंस रोर करते हैं, तो फ्रॉग जो है वो क्या करते हैं? कू करते हैं, फ्लो ब्लीड करते हैं, क्लक करते हैं, क्रोक करते हैं। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा 21 का, हम तो 21 के साथ में हम जाएँगे, ये क्रोक करते हैं। फ्रेंड्स जो डॉग होते हैं वो, वो क्या करते हैं? क्रॉक करते हैं। फ्रॉग मेंढक जो है वो क्रॉक करते हैं। आगे बढ़ेंगे हम friends. Which of the following nouns are always used as in plural form? Spectacles, tongs, breeches या ऑल ऑफ these. इनमें से कौन से Noun जो हैं वो हमेशा प्लूरल फॉर्म में रहते हैं? तो फ्रेंड्स देखिए इसमें जो है वो सारे के सारे जो होंगे वो प्लूरल फॉर्म में होंगे, यानी डी वाला जो है वो सही होगा। क्वेश्चन नंबर 23 की बात कर लेते हैं friend, which of the following nouns are always used as in plural form, हमेशा प्लूरल फॉर्म में यूज होगा। तो देखिए जीन्स होगा, पेंटालून्स होगा, पजामा होगा या सभी होंगे। तो फ्रेंड्स देखिए इसके हम इसमें किसके साथ जाएंगे, ये पजामास है फ्रेंड्स, इसमें ऐसे लगो पजामास है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 23 में हम किसके साथ जाएंगे, तो देखिए इसमें हम जाएंगे वो ऑल ऑफ दीज के साथ, यानी सभी प्लूरल फॉर्म में। Which of the following nouns are always used in plural form, तो कौन सा एनल्स है, एसेट्स है, कहते चैटेल्स है, ऑल ऑफ दीज। तो फ्रेंड क्वेश्चन नंबर 24 में हम किसके साथ जाएंगे, यहाँ हम लेते हैं फ्रेंड क्वेश्चन नंबर 24 में ऑल ऑफ दीज सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है, which of the following nouns are always used as in plural form, baubles, giblets, intestines, all of these. कौन सा होगा इसमें राइट आंसर फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा डी।